नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है जिसमें बहुत बेसिक से लेके और वेरी एडवांस तक astrology पढ़ाई जाएगी। तो अगर आपने एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर बनना है और astrology सीखनी है तो ये वाला कोर्स कर सकते हैं। बहुत सिंपल है और मैंने स्टार्टिंग से पढ़ाया है, तो शायद इसके करीब 55-60 पार्ट्स हो भी चुके हैं। तो आप अगर देखना है तो स्टार्टिंग से देखिएगा, तब आपको एक तरीके से अच्छा आइडिया होगा। इससे पहले की वीडियो में, जो लास्ट वीडियो थी, उसमें मैं गोचर के बारे में आप लोगों को पढ़ा रहा था कि जन्मकालीन चंद्रमा से डिफरेंट ग्रहों का गोचर कहाँ कहाँ अच्छा होता है। जन्मकालीन चंद्रमा से डिफरेंट ग्रहों का गोचर कहाँ कहाँ अच्छा होता है। तो ये मैंने आपको पता, बताया था कि जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य गोचर तीन छः दस ग्यारह भाव में अच्छा होता है, राहु केतु का गोचर तीन छः दस ग्यारह भाव में अच्छा होता है, मंगल शनि का गोचर तीन छः ग्यारह भाव में अच्छा होता है। ये मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ नेक्स्ट लास्ट चैप्टर में। आज हम चलेंगे थोड़ा आगे उस गोचर के अंदर ही, अभी गोचर ही चलना है। तो गोचर में ये भी मैंने आप लोगों को बताया था कि जो टोटल प्रभाव होते हैं गोचर के, वो दशा के फलों में कमी पेशी करता है। दशा के फल तो दशा में जो मिलने हैं वो तो मिलते ही हैं, गोचर केवल उनमें कमी पेशी करता है, या तो उनमें कुछ थोड़ा कमी कर देगा या उनके अंदर थोड़ा इंक्रीज कर देगा। वो कमी पेशी कैसे होती है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। बड़े इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं और बड़े ही आसान नियम हैं जिनको आप याद रखेंगे। याद रखने की जरूरत भी नहीं है आपको, लॉजिक है, लॉजिक से आप ला के देखेंगे तो आपको बिल्कुल अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तीन परिस्थितियों में ग्रह गोचर द्वारा अपना पूर्ण प्रभाव दिखाने में निष्फल हो जाता है। ऐसी तीन परिस्थिति है जब ग्रह गोचर में अपना पूर्ण प्रभाव नहीं दिखा पाता। कौन सी स्थिति है? यदि कोई ग्रह अशुभ फल देने वाला हो, यानी किसी ऐसे ग्रह की अंतर्दशा है जो आपको अशुभ फल देने वाली है, वो अच्छे भावों के स्वामी भी नहीं है, वेल प्लेस्ड भी नहीं है, तो वो आपको अशुभ फल देने वाला है। लेकिन वो अंतर्दशानाथ अगर गोचर में शुभ ग्रहों से दृष्ट हो, शुभ कतरी में हो, तो उसके फलों में या उसकी अशुभता में कमी आ जाती है। I repeat कि यदि कोई अंतर्दशानाथ आपकी कुंडली में अच्छा फल देने वाला है और या बुरा फल देने वाला है, और बुरा फल देने वाला है क्यों? क्योंकि उसके पास भाव अच्छे नहीं है, क्योंकि वो अच्छे भाव में प्लेस्ड नहीं है, तो उसकी बुराई कम हो जाएगी यदि गोचर में उसको, उस अंतर्दशानाथ को अच्छे ग्रह देख ले या अच्छे ग्रह उसके साथ बैठ जाए। इसी प्रकार उल्टा होता है। और यदि कोई ग्रह शुभ फल देने वाला है, अगर किसी ऐसे ग्रह की अंतर्दशा है जो शुभ फल देने वाला है, लेकिन गोचर में उसको अशुभ ग्रह देख ले, तो उसकी शुभता भी नष्ट हो जाती है।
तो गोचर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, इसी में रोल देखना है गोचर का कि जब अंतरदशानाथ आता है तो अंतरदशानाथ गोचर में कैसा है, ये आपको देखना बहुत जरूरी है कि अंतरदशानाथ गोचर में पीड़ित तो नहीं है, क्योंकि फल जो देता है वो अंतरदशानाथ ही देता है। ये मैं आपको बताता बता चुका हूं और बार बार बताता भी रहूंगा। तो इसलिए ये देखना बहुत आवश्यक है कि गोचर में अंतरदशानाथ पीड़ित तो नहीं है। तो जब भी कुंडली देखें तो एकदम अंतरदशानाथ देखें और फिर उसको गोचर में देखें कि ये अंतरदशानाथ अच्छे फल देने वाला है और गोचर में शुभ ग्रहों से दृष्ट है और शुभ ग्रहों के साथ है, तो, तो हम कहेंगे साहब बहुत ही अच्छे फल मिलेंगे। और ये अंतरदशानाथ अशुभ फल देने वाला है, गोचर में अशुभ ग्रहों से दृष्ट है तो और बेकार फल मिलेंगे। अंतरदशानाथ बुरे फल देने वाला है लेकिन गोचर में वो सौम्य ग्रहों से दृष्ट है, सौम्य ग्रहों के साथ है, तो उसकी अशुभता में कमी आ जाएगी। तो यही आपको लॉजिक लगाना है, इसी लॉजिक के थ्रू आप सारी चीज देख सकते हैं कि आपको अंतर्दशानाथ दशा में कैसा रिजल्ट देगा। दूसरा पॉइंट इसमें आता है, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वो कहते हैं यदि कोई ग्रह गोचर द्वारा अनिष्ट भाव में हो, यदि कोई ग्रह गोचर द्वारा अनिष्ट भाव में हो, श्लोक है, श्लोक को पढ़ सकते हो आप, स्वच्छ के होते यदि स्यात है दोष कचोते भावते ते पूर्ण फलम यच्छति गोचरेशु, वो आप श्लोक पढ़ सकते हैं। तो इस श्लोक का अर्थ उन्होंने लिखा है कि यदि कोई ग्रह गोचर द्वारा अनिष्ट भाव में हो, गोचर में वो छह आठ बारह भाव में है, अस्त है, लेकिन अपनी स्व राशि या अपनी उच्च राशि में है, तो वो हानि नहीं पहुंचाता। किसी ग्रह की अंतर्दशा चल रही है, मान लो मंगल की अंतर्दशा चल रही है और मंगल गोचर में आपका छह आठ बारह भाव में है, तो आप कहोगे भी मंगल की दशा चल रही है तो मंगल की दशा में फल जो है वो थोड़े अच्छे नहीं मिलेंगे क्योंकि वो छह आठ बारह भाव में बैठा है, पीड़ित है। लेकिन यदि वो छह आठ बारह भाव में भी अपनी स्व राशि में है या उच्च राशि में है तो वो दोष नहीं करता, वो हानि नहीं पहुंचाता। और गोचर द्वारा शुभ भाव में हो और स्व राशि या उच्च राशि का हो तो तो पूर्ण शुभ फल करता है। अगर वो छह आठ बारह में ना हो, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में हो और उसके साथ साथ वो उच्च राशि में हो और स्व राशि में हो, तो फिर तो बहुत ही बढ़िया फल मिलेंगे आपको, उसमें कोई दो राय वाली बात ही नहीं है। तो आशा करता हूँ ये वाला पॉइंट आप समझे होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तीसरा पॉइंट ये है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब कोई ग्रह गोचर में शुभ हो किंतु नीच राशि या शत्रु राशि के हो या सूर्य के अत्यंत सानिध्य के कारण मूढ़ अवस्था को प्राप्त हो तो वह अपना शुभ प्रभाव दिखाने में निष्फल हो जाता है। यदि ऐसी अवस्था में कोई ग्रह अशुभ भाव में हो तो अत्यंत अशुभ फल होते हैं। ये क्या बोलते हैं? इस श्लोक के अंदर साफ साफ कहा गया है कि ग्रह तो गोचर में शुभ है, जिस ग्रह की अंतर्दशा चल रही है, क्योंकि मैंने आपसे ये कहा कि जिस ग्रह की अंतर्दशा चल रही हो उस ग्रह को गोचर में जरूर चेक करो। तो आपने देखा कि जिस ग्रह की अंतर्दशा चल रही है वो गोचर में तो शुभ है, शुभ भाव में प्लेस है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है, लेकिन नीच राशि में है और शत्रु राशि का है या सूर्य के साथ वो आके अस्त हो गया है, तो उस केस में वो ग्रह अपना शुभ प्रभाव दिखाने में निष्फल हो जाएगा। ये आपके साथ पॉइंट ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। तो जो ग्रह गोचर में शुभ हो किंतु नीच राशि में हो, शत्रु राशि में हो और सूर्य के अंत्यत सानिध्य के कारण मूढ़ अवस्था को प्राप्त हो जाए, मूढ़ अवस्था मीन्स के अस्त हो जाए, तो वह अपना शुभ प्रभाव दिखाने में निष्फल हो जाता है। और ऐसी अवस्था में, मतलब ग्रह नीच राशि में है, शत्रु राशि में है और कोई ग्रह छठे आठवें बारहवें भाव में चला गया, अशुभ भाव में चला गया, तो फिर तो वो अत्यंत अशुभ फल देगा। कोई ग्रह गोचर में शुभ है, यानी गोचर में वो अच्छे भाव में गोचर कर रहा है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में गोचर कर रहा है, किंतु नीच राशि शत्रु राशि में है या सूर्य से अस्त है, तो उसकी अशुभता जो है वो थोड़ी कम हो जाती है, निष्फल हो जाते हैं शुभ प्रभाव दिखाने में। लेकिन वो गोचर में भी गलत है, छह आठ बारह भाव में है, और फिर ऐसा हो जाए, नीच राशि में आ जाए, शत्रु राशि में आ जाए या अस्त हो जाए, तो तो उस ग्रह के फल बहुत ही ज्यादा खराब हो जाते हैं। तो गोचर का ये नियम भी ध्यान रखना आपको बहुत आवश्यक है। एक नियम गोचर का मैं आपको और बताता हूं। जन्मकालीन चंद्र राशि से प्रथम, अष्टम और द्वादश राशियों में, जन्मकालीन चंद्र राशि से आपका देखिए जन्मकालीन चंद्रमा कहाँ बैठा है, आपकी कुंडली में चंद्रमा किधर बैठा हुआ है, तो उस राशि से, जन्मकालीन चंद्र राशि से प्रथम, अष्टम और द्वादश राशियों में जब सूर्य, मंगल, बृहस्पति और शनि गोचर वश होते हैं तो धन हानि, स्थान भ्रंशता अत्यंत अशुभ फल दिखाते हैं, यहाँ तक कि प्राणों में भी संदेह हो जाता है। ये क्या बोलते हैं? द्वादशा षष्ठम जन्मस्था शन्य का गुरु कुर्वन्तु प्राण संदेह स्थान भ्रंश धन अक्षयम धन सक्षयम। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं, ये बोलते हैं कि मान लो जन्मकालीन चंद्र राशि आपकी, आपका जो डी डी वन चार्ट में जो चंद्रमा है वो वृष राशि में, तो वही ये बोलते हैं कि मान लो जन्मकालीन चंद्र राशि से प्रथम यानी वृष राशि से पहले भाव में, यानी वृष राशि में ही, उससे अष्टम भाव में और उससे द्वादश भाव में जब सूर्य, मंगल, बृहस्पति और शनि गोचर में आएंगे वृष राशि से प्रथम भाव में, अष्टम भाव में, द्वादश भाव में जब सूर्य, मंगल, बृहस्पति और शनि जो ये पाप ग्रह हैं, ये गोचर में आएंगे तो धन हानि होगी, स्थान छूटेगा। अगर आप कहीं हैं तो स्थान छूटेगा, नौकरी छूट सकती है, सम्मान में कमी आ सकती है, आपको अशुभ फल मिलेंगे, यहाँ तक कि प्राणों में भी संदेह होता है, यहाँ तक कि आपको मृत्यु कारक कष्ट भी प्राप्त हो जाता है। तो ये पॉइंट आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कुछ नहीं करना, आपको आपको जन्मकालीन चंद्र राशि आपको नोट करनी है, फिर गोचर में उसको देखना है कि उससे जो जन्मकालीन राशि आपकी है उससे गोचर में सूर्य, मंगल, बृहस्पति और शनि कहाँ पर हैं, जो पाप ग्रह हैं हमारे। अगर वो उससे गोचर में प्रथम, अष्टम और द्वादश हैं, तब ये हानि आपके इसमें कुंडली में होती है। तो ये पॉइंट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स गोचर के बताए जो बहुत देखने जरूरी हैं, इनको देखिए, समझ आए हो तो बहुत अच्छा है, नहीं समझ आए हो तो एक बार कमेंट करके पूछ सकते हैं। और कृपया अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, आपके इस करने से मोटिवेशन बढ़ता है। और धन्यवाद। और मैं एक astrology क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ, एक बैच स्टार्ट करने जा रहा हूँ, जो लोग सीखना चाहते हैं वो सीख सकते हैं एडवांस astrology. धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री कृष्ण।